नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल RealQuickAnalysis पर। तो चलिए अब बिना समय को गवाए हम जल्दी से चर्चा करते हैं आज के टॉपिक की। भले ही कृषि सुधार कानून की गाड़ी पटरी से उतर गई हो, लेकिन फिर भी इस बात पर एक मत राय है कि भारतीय कृषि क्षेत्र में मशीनों का प्रयोग बढ़ना ही बढ़ना है। कुछ सालों में आप सभी ने देखा होगा कि किस तेज रफ्तार से ट्रैक्टर्स ने बैलगाड़ी की जगह ले ली, और ऐसा नहीं है कि यह खेती का मशीनीकरण अब खत्म हो चुका है। अभी तो भाई साहब शुरुआत ही हुई है। जब किसान भाइयों को मिल रही है मशीन, तो यह भी सुनिश्चित करना होगा कि उन्हें हाई टेक्नोलॉजी इक्विपमेंट मिले, जो ना केवल उनका काम करें बल्कि उनके शरीर और स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। अब वह दिन जल्द ही लदने वाले हैं जब ट्रैक्टर खरीदते समय केवल उसकी मजबूती और माइलेज देखा जाता था। जो क्रांति मारुति सुजुकी कार के क्षेत्र में लेकर आई, उसी क्रांति की आहट अब सुनाई दे रही है ट्रैक्टर और फार्म मशीन के क्षेत्र में। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। जापानी कुबोटा, जो कि सदियों से यह काम कर रही है, भारत अचानक से उसकी आंखों का तारा बना हुआ है और उसे अच्छे से समझ आ गया है कि यदि उसे व्यापार बढ़ाना है तो भारत से सुनहरा अवसर कोई नहीं दे सकता है। इसलिए कुबोटा ने पहले अपने छोटे ट्रैक्टर लॉन्च किए, फिर भारी भरकम ट्रैक्टर बनाने वाली दिग्गज कंपनी एस्कॉर्ट में भी पिछले साल 10% हिस्सेदारी खरीद ली। बोले तो वह धीरे-धीरे इंडियन फार्म सेक्टर को कर रहे हैं टेस्ट, और जैसे-जैसे उनका विश्वास बढ़ रहा है वह भारत में अपना विस्तार कर रहे हैं। बोले तो जापानी लोगों को तेजाई नहीं रहती है, वह तो हर कदम फूक फूक कर आगे बढ़ाते हैं। लेकिन एक बार जब उन्होंने मन बना लिया तो भाई फिर तो उन्हें रोक पाना हो जाता है बिल्कुल असंभव। यही देखने को मिल रहा है एस्कॉर्ट के केस में। अब कुबोटा अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाने जा रही है और कुबोटा के इरादे भी साफ हैं। वह एक ना एक दिन एस्कॉर्ट की मालिकाना हिस्सेदारी खरीद लेगी और इस प्रकार भारतीय एस्कॉर्ट बन जाएगी ग्लोबल एमएनसी कंपनी, जो फिर ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा होगी। लेकिन यह सब एक दिन में होगा नहीं। हम पहले ही बता चुके हैं कि जापानियों को कोई तेजाई नहीं है, वह अपनी मौज में रहने वाले लोग हैं। जब कुबोटा एस्कॉर्ट को खरीद रही है तो आप चाहें तो दुख प्रकट कर सकते हैं कि लो जी भाई, एक और कंपनी बिक गई। लेकिन दूसरा नजरिया यह भी हो सकता है कि इस प्रकार और जापानी निवेश भारत में आएगा, भारतीय किसानों को वाजिब दाम पर नए और बेहतर ट्रैक्टर एंड फार्म इक्विपमेंट मिलेंगे। और तो और कुबोटा न केवल एस्कॉर्ट को खरीदने जा रही है, बल्कि वह भारत में एकदम नया रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर भी खोल रही है। इसलिए जहां तक हम समझ सकते हैं, इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर में हमें तो जापानी टेक्नोलॉजी और इन्वेस्टमेंट का स्वागत करते हैं।
अब दोस्तों आप में से कुछ दर्शक कहेंगे कि भाई जी हम तो खेती बाड़ी करते नहीं हैं, तो हमें क्यों फालतू में यह वीडियो दिखा रही हो मैडम। तो दोस्तों चलो आप खेती नहीं करते मान लिया, लेकिन खाना तो आप भी खाते हो और वह खाना आता कहाँ से है। और रही बात फायदे की, तो दोस्तों एस्कॉर्ट और कुबोटा के गठबंधन से आपका भला हो, इसलिए मई महीने में हमने इस टॉपिक को कवर किया था और तब से लेकर आज तक एस्कॉर्ट ने दे डाला है 40% से भी अधिक का रिटर्न। यह अंत नहीं शुरुआत है दोस्तों। जैसे जैसे एस्कॉर्ट कुबोटा बनती जाएगी इसके भाग्य बदलते जाएंगे, भाव ऊपर चढ़ता जाएगा। कहने का मतलब यह है कि इस डील से लाभ कमाने के लिए आपको खेत नहीं जोतना है, पंखे के नीचे घर बैठे अपने आप काम हो सकता है। अब रही बात एस्कॉर्ट को कब खरीदना है, कब बेचना है, तो इसके लिए कैंडल चार्ट को कैसे पढ़ें, तो उसके लिए अब आप आ जाओ आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में। एक बार आखिरी बार आप यह कोर्स अटेंड कर लो, फिर जिंदगी भर यह नॉलेज आपके काम ना आए तो कहिएगा। और हाँ, जहां तक आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स की कॉस्ट का सवाल है तो दोस्तों हम आपको देते हैं खुला चैलेंज। पूरे देश में ढूंढ लीजिए आप दिया लेकर। यदि आपको इतना व्यापक और बेहतर कोर्स इतने सस्ते दामों पर मिल जाए तो बताइएगा आप हमें। चैलेंज है आपको दोस्तों, आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद। जय हिंद।